ओपन माइंड गुर जी के यूट्यूब चैनल में आपका फिर एक बार स्वागात है तो जो हमारी ITI सेकंड एर के स्टुडेंट के लिए निम्मी का MCQ सीरीज चल रहा था employability skill के लिए जो subject सभी trade के लिए common है और निम्मी ने जो हमें 418 MCQ दिये है उसी की सीरीज चल रही है तो उसका यहाज का अमारा चोता क्लास है अगर आपको इसी निम्मी के जो 408 question है उसका अगर आपको पीडियाप डाउनलोड करना है प्री में जो की हिंदी, इंग्लिश, मार पीडियाप जो डाउनलोड करेगे उसमें हमने translate कर दिया है तो question के number आपको थोड़े से आगे पीछ हो सकते है उसके reason यह है कि निम्मी ने पूरे mix chapter करके question दिये थे और हमने थोड़ा सा कश्ट उठा के chapter wise क्या कर दिये पूरे question अलग-अलग कर दिये मतलब chapter chapter के question अलग-अल हैंगा मतलब डायर एक chapter में से दूसरे chapter में कूदेंगे और से वापस आजाएंगे तो आप mail नहीं खाता बरावर इसलिए हमने chapter wise अलग कर दिये तो इसका PDF का link भी हमने क्या कर दिया description में दे दिया है और अगर आप channel पे नए हो तो आपको क्या कर देना है channel को सब्सक्राइब कर देना और bell icon दबाग के all notification on कर देना है ताक कि जब भी हम इस तरह का कोई नया वीडियो अप्लोड करें तो आपको उसका notification मिल जाए तो चलिए बढ़ते आज के पहले question की दरब तो आज का ये employability skill का जो चोथा क्लास है और चोथा क्लास अभी दूसरे चाप्टर पे स्टार्ट होने वाला जिसका नाम है communication skill अल्रेड़ी इसके पहले तीन क्लासेस हो चुके हो तीन क्लासेस में आपको जो MCQ मिलेगे वो IT Literacy यानि के हमारा IT Literacy का चाप्टर अल्रेड़ी क क्लास में अगर उसको आपको देखना है तो प्लेड़ीस में जाके देखना और प्लेड़ीस का भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है ठीक है तो आज से हम स्टार्ट करने वाले communication skills है तो थोड़ा सा पहली यह बता देते हैं कि इस चाप्टर में क्या पढ और इसके एंसर के जवाब देते वक्त भी है ना एक अच्छे बच्चे की तरह दिमाग रखके आपको क्या करना इसका जवाब देना यानि कि इसका जवाब क्या होगा 100% आपको बिल्कुल गलत नहीं होंगा बिल्कुल सही आएगा क्यों तो यह जनरल से क्वेश्चन इसम चार் سو ओ्टर ही क्वेश्चन मिलेंगे स्रीप हमने क्या कर दिया है चाप्टर वाईज अलग-अलग कर दिया है यह हमने आपको पहली बता दिया है तिक है अभी देखिए पहला ही क्वेश्चन है कि मिस कमुनीकेशन कैन लिड़ अगर देखो कमुनानिकेशन मतलब संचा सब्सक्राइब अगर आप बात कर रहे हो मतलब आप और हम दोनों बात कर रहे और बात करते करते हमें कुछ अलग कहना और आप कुछ अलग समझ रहे हो तो उसके कारण क्या हो सकता है उसको misunderstanding कहते हैं अगर आपको बताओगा तो वही जो बोलते बोलते कमुनिकेशन में आपको गलत समझ सकते हो या तो हम बोलते हो गलत बोल देंगे तो इस तरह से जो कमुनिकेशन होता है उसको क्या कहते हैं मिस कमुनिकेशन कर कहते हैं तो उसके कारण क्या हो सकता है तो देखो बिल्ड रिलेशन इससे समन तो बनने वाली नहीं, समन तोड जाएंगे लगे इस तो पर यहाँ पर समन नहीं बनेंगे, दूसरा, create misunderstanding, बिल्कुल सही बात है, अगर हमारा miscommunication होता है, तो उसमें क्या हो सकती है, जब हम कुछ बोलते हैं, और आगे वाला कुछ अलग समझ लेत सकती, सबल योजना नहीं हो सकती, effective result भी नहीं हो सकता है, इसका क्या हो सकता है, कि यह create कर सकता है, misunderstanding और गलत पहिमीं पैदा कर सकता है, अगर miscommunication होता है, तो तो इसलिए इसका बी answer कर रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा, चलो next है, उसके बाद, what is required for effective communication, अब इफेक्टिव कम चाहिए तो बहुत कुछ, पर अभी option के इसाब से भी decide करना होता है, कि इसका answer सही क्या हो सकता है, तो देखिए, keep listening, सुनने से आपका communication अच्छा नहीं होगा, जब आप और आपका दोस्त है, तो आप और हम दोनों भी अभी बैटके, और हम क्या कर रहे है, बात चीत कर रहे अभी समझो कि हम ही बात कर रहे है, और आप बिल्कुल ऐसे बैठे हो, हमारे मुग के तरफ देख रहे हो, तो क्या इसको सही communication कहेंगे, बिल्कुल नहीं कहेंगे, हम कुछ कर रहे है, आप अच्छे से सुन रहे हो, उसके उपर आप react भी कर रहे हो, reply भी दे रहो, नहीं सरी आइसा आए, फिर आइसा आइसा, discussion जैसे चल रहा है, तो इसको क्या कहेंगे, good communication, यह तो हम बोली रहे, हम पूछी रहे, आपको बड़ा, मुन्डी भी नहीं ला रहे, कुछ भी नहीं कर रहे, तो यह क्या हो गया हो, हमारा गलत communication, किसी काम का नहीं, तो यहाँ पर पूछा है, कि एक effective communication के लिए, किस चीज की requirement है, या तो, क्या करना चाहिए, देखो, keep talking सी, बोलती रहने से, उसको अच्छा communication बोलेंगे, क्या बिल्कुल नहीं बोलेंगे, तो अच्छा communication क्या रहेगा, listen and talk carefully, ठीक है, अभी देखो, यहाँ पे भी, or listen, carefully, but talk unnecessary, unnecessary, यानि कि बेवज़ कुछ भी बोल देना, यह बेवज़, हमने पहली बुला, कि इसके ज़्यादा तरह answer है, एक अच्छे बच्चे की तरह, आप एकदम good student हो, ऐसा सोच कि आपको इसके जवाब देना है, तो आप सही, मतलब, बहुत से question आप आसानी से, सवाल कर देंगे, ठीक है, तो यहाँ प के बाद carefully बोलना, यानि कि ध्यान से सुनना, और बात करना, यह एक अच्छा requirement है, या तो अच्छा संचार हो सकता है, प्रभावी संचार हो सकता इस से, तो इसलिए इसका C answer कहा रहेगा, बिल्कूल सही रहेगा, ठीक है, चली, next है उसके बाद, अभी देखे, यहाँ पे 99 क से उठा के, उसको तीसरे चाप्टर में डाल दिया, यानि कि यह question, same to same, आपने अगर class देखा होंगा, तो बताया भी था कि same question, आपके 14 चाप्टर में है, तो आपको यह वाला question, hundred number का, जो है, वो उदर add कर दिया, तो इसका मतलब कि हमने question delete नहीं कर दिया है, उसको अपने IT इसका मतलब तो यह है, कि आपका exam पास आ गया, और आपके दिमाग के उपर आपका तनाव बढ़ गया, यानि कि आपके दिमाग में stress आ गया, जैसे आपकी teacher बोलते है, इत्ता करना है, इत्ता पढ़के आना है, यह book लिखना है, ओ करना है, practical दिखना है, practical का लिखना है, तो यह सब उसके कारण क्या हो जाता है, stress आया, या तो किसी घमें किसी कुछ बोल दिया, तभी भी stress आ जाता है, तो यह जब तनाव तो stress आता है, तब हमें क्या खुशी फील होती है, नहीं, अभी अमें तनाव आगया, हमें tension में अभी अभी हमें बहुत खूशी हो और है, यह उसी तरह का प्रसनता बिल्कुल नहीं होगी उसका अर्थ होता है फिल आफ फॉर्स स्टेशन या तो डिसपॉइंटेट आप फिल कर सकते हो यानि कि आप निराश या तो निराश जैसे आपको भावना होगी कब जब आपको आपका तनाव बढ़ जाएंगा आपके दिमाग क चलो नेक्स्ट उसके बाद how many days does it take to form the habit यानि कि एक आदत होती है आदत तो एक आदत बनने के लिए अभी देखो आदत अच्छी भी हो सकती है बुरी भी हो सकती है तो बुरी आदत तो दो दिन में लग जाती है बट अच्छी आदत लगाने के लिए minimum कितने दिन लगते य मतलब रिवार को नहीं जाना है तो आपको अच्छा लगेंगा अगर आप कभी नहीं जाते हो तो आपका एक भी दिन जाने का मन नहीं करेगा बट आप रेगुलर अगर जाते हो और 21 दिन अगर आप कोई भी काम कर ले होते हो तो बराबर 22 दिन से आपको अच्छा लगने लगता है हो सब ठीक है तो उसके कारण आदत लग जाती है जब भी आप कोई काम कंटिनियोस 21 दिन करते हो तो 22 दिन से आपको अच्छा फिलोने लगता है तो यही क्या हो हैबिट लगने के डेज है तो इसको कितने दिन लगते है 21 दिन लगते तो यह वेदर बाद जिंदगी नंबर का जो चक्टर है यह दूसरा है तीसरा आइटी लेटरी से और चौथा जो एंटरपेनर्शिप है उसके कोशन है अभी अच्छे से हम कम्यूनिकेशन पढ़ रहे और इसके बीच में घुसा दिया निम्मी वालोंने एंटरपेनर्शिप तो अभी बताई है कि कैसे हम डाइवर्ट करें आपको या तो कैसे हम मतलब पार्टी जेंज कर दे तीक है आपको समझने के लिए आसान नहीं होगा तो इसलिए अपने क्या करते इसको उठाया और हमने क्या करते चाप्टर में जाके उसको फसा दिया भाई उसको बाद में देखेंगे हम ठीक है सोशल मीडिया वी कैन यूज सोशल मीडिया सभी बताए जहां पे जादा तर टाइम पास करते जैसे अभी यह भी आप सोशल एक सोशल प्लाटफॉर्म में यूट्व बट अभी आप आप टाइम पास करने के लिए तो वीडियो नहीं देख रहे हो आपकी 100% एक्जाम की त ब्लैंकेट टू कनवे और फीलिंग और इमोशन तो क्वेशन में यह बोला है कि अगर आपको अपने फीलिंग या तो इमोशन को शेर करना है तो सोशल मीडिया पे हमें अपनी भावना और और भावनाओं को वेक्त करना है तो उसके लिए काम किसका उपयो करते हैं नीचे सिजित देखेंगे गेशर अलगात हो गई हम सोचल मीडिया पर नहीं कर सकते हैं बोडी मुवम्मेंट भी सोचल मीडिया पर नहीं हो सकते हो ठीक है अभी वीडियो बनाके डांस्वन्स करके बता सकते हो कि हमें बुरा लग रहा कि अच्छा है बट हमारे पास एक शौट आपर यूज करते हो पर्टिकुलर एक situation की हिसाब से अगर यह आपको emoji पता ही नहीं है तो इसका मतलब कि आप इस धर्ती के नहीं हो आप दूसरे गरह से आयो इसका मतलब यह होता ठीक है आज के जमाने में सबसे ट्रेंडिंग चेज़े कर देखेंगे तो यह हमारा क्या होता है इमोजी होता है तो जनरली आजकल हम लिकना छोड़ दिये हम इमोजी भेजना स्टार्ट कर दिये मतलब जो भी बोलना है इमोजी मी बोल देते हैं आगे वाला अपनी feeling समझ लेता है तो वही question में बोलाता कि social media पर अगर आपको आपकी feeling या तो emotion share करना है तो अगर समझो और वाले ने दाट दिया बोट तो फिर आपको बुरा लगता है या तो आप रो रहे हो तो आप यह रोने वाला सिंबल लाल देंगे बराबर है तो इससे आपको पता चल जाता आगे वाले को आपके दोस्त को कि नहीं इसको अभी मार पढ़िए गर मैं तो इसलिए रो रह देते हैं हम अपनी भावनाओं को व्यक्ता करने के लिए इमोजी का चैन करते हैं अभी ब्लैंक है यहां पर इंगलिश दोनों में तो अभी आप्शन देखेंगे रैंडम रैंडम हैने की कौन सा भी अपनी इसाब से मतलब अभी हमें गुसा आ रहा है तो हम रो रहा है की है जो इमोजी बिलगुल हमारे सिचुयेशन को बिल्कुल बोल पाये मतलब उस्सिचुयेशन के लिए जो परफेक्ट है उसको हम सेलेक्ट करते है तो इसलिए इस ब्लैंक में व्यसान की साफ से सीलेक्ट करते है तो के नन का तो सवाल ही नहीं और रैंडम का भी सवाल नहीं तो इसलिए इसका बी एंसर का है बिल्कुल सही है ठीक है चलो नेक्स्ट है उसके बाद जैसे ये मोजी देखके आपको क्या लगता है हमें खुशी हो रही है बिल्कुल नहीं हो या तो हमें गुस्सा आँरा है हमने आपको बेज दिया तो आप समझसके होें सारे सर को अभी गुस्सा को भी हमारने की फिराक में करकways तो ये emoji का क्या होता है, use होता है कि बीना बोले हम अपनी emotion क्या कर सकते हैं, share कर सकते हैं, तो उसके लिए word नहीं होते हैं, तो उसके लिए हम क्या करते है, emoji use करते हैं, तो question में वही पूछा है, कि use emoji when, when आनि कि कब, जब हम use करते हैं, कब, जब word are not enough to express our feeling, आनि कि शब्द हमार एंसर क्या रहेंगा बिल्कुल सही रहेंगा चलो नेक्स्ट उसके बाद वेन वी स्ट्रॉंगली फिल और रियाक्ट सिच्वेशन विद पर्टिकुलर पीपल वी आर यूज अब देखें यहां से थोड़ा सा कोशन चेंज हो रहा है यहां पर पूछाया कि अगर और पर्टिकुलर पीपल के साथ जो भी तब आप किसका यूज करते हो नीचे में जो चार अप्शन दिए उसमें से देखें जब हम विशेश परस्तितियों में या विशेश लोगों के साथ दूरूटता से महसूस करते हैं मतलब दूरूटता है नहीं कि अच्छा नहीं ल से हमें बतानी की जोरत नहीं ठीक है तो ध्यान में रखना तब हम किसका यूज करते हैं इमोशन का यूज करते हैं या तो अपने भावनाव का यूज करते हैं तो इसलिए 117 का एंसर रहेगा ठीक है चलो नेक्स्ट उसके बाद इस इंपोर्टन टू क्या इंपोर्टन है यह महत्वपोर्ण है बी नीचे में चार आप्षरन देखना और चार में से देखना है कि कौन सा महत्वपूर्ण है तूआ अब चा इक अच्छे बच्चे के लिए सोच्चेंगे करो हमारा हो या तो किसी कहा हो समझने की कोशिश करो और उसके बाद प्रतिबंद करे मतलब क्या करे उसको emotion को manage करे बराबर उसको manage अगर बले गुस्सा आता है गुस्सा आता है तो मार दो ठूस दो जुझरे को ऐसे नहीं होता है अपनी emotion को control करना manage करना यह बहुत जड़री तो यह पहला अप्षान अपने लिए अच्छा हो सकता है accept misunderstand मिसंडस्टैंड मतलब यह हो नहीं होई नहीं सकता कि गलत समझो किसी बात को दिये तो गलत ही हो गया मिसंडस्टैंड इसमें भी है मतलब यह भी option नहीं है हमारा इसमें भी मिसंडस्टैंड है मतलब तीनों कड़ गए हमारा पहला यह option कहता बिल्कूल सही था कि क्या करना आपको कोई भी situation होती है तो आपको accept कर लेना है पहले उसको समझ लेना यानि कि understand कर देना उसके बाद उसको manage करना है यानि कि उसको क्या करना है प्रतिबंद लगाना या तो बरावर कंट्रोल करना है सीदी सीदी सिंपल बात में तो हमारा यह option कह रहेगा बिल्कूल सही रहेंगा यानि कि यह हमारा लेक्या है एकदम महत्वपुर्ण और important है ठीक है चलो next है उसके बाद मतलब आप दोस्त के बारे में सोच की देखो अभी 10 दोस्त होंगे आके आपके तो 5 दोस्त होंगे हर किसी का emotion कंट्रोल करने का तरीका बिल्कूल अलग-अलग होता है किसी को थोड़ा सा बोल देंगे उसको गुस्सा आ जाएंगा और मार भी देंगा हो समय आ जाएंगा थ छोड़ 22 को मतलब वो क्या कर रहे है अपनी emotion को कंट्रोल कर सकता है उसका relation अच्छा होता है और जो कंट्रोल नहीं कर सकता है वो उसका relation बिल्कूली ठीक नहीं होता है कई आध भी घर में हो दोस्तों के साथ हो Ellis को भावनाव को समयंना और प्रतिबंद्द करने की इक शम था क्या कहलाती है तो दीखिए यह एक तरह का इंटेलीजेंस है वाट इंटेलीजेंस से काम नहीं चलने वाला इंटेलीजेंस की बुद्दी अगर पढ़ाई में हो गरें उशार हो तो हम उसको इंटेलीजेंस कहते है और बात बिल्कुल सेए अगर भावनात्मक बुद्दी आपके पास इंटेलीजेंस है तो आप क्या कर सकते है उसको अच्छे से manage कर सकते हो तो अगर आप एकदम अच्छे से manage कर सकते हो तो यानि कि आप emotionally क्या है emotional intelligent है आपके पास तो इसलिए इसका C option कहा रहेंगा बिल्कूर सही रहेंगा चलो next है उसके बाद एक person with high emotional intelligence अगर कोई person है उसके बाद अच्छा है निकि उसका emotional intelligence एकदम अच्छा है वो अच्छे से किसी को समझ सकता है situation को अच्छे से समझ सकता है और उसको handle कर सकता है देखो ये सबहना सभी के सभी जन नहीं कर सकते ये power सभी के पास नहीं होती है particular कुछ लोगों के पास होती है तो आपको भी आप मतलब हाजू भाजू में थोड़ा सा सोच के देखिए कि किसका emotional intelligence अच्छा है तो ठीक है तो देखिए हिंदी में उच्छा भावनात्मक बुद्धी वाले व्यक्ति के पास अभी blank होता है या तो है जो भी है option में देखेंगे देखो negative qualities उसमें negative qualities होते हैं बिल्कुल नहीं हो तो उसका एकदम अच्छा quality है ठीक है उसमें ego होता है ये भी बात गलत है ये lot of positive qualities मतलब उसमें बहुत सारे सकार आत्मा गून होते है यानि कि हमने पहले बुला कि हो क्या कर सकते है अच्छे relation maintain कर सकते है situation handle कर सकते है मतलब जगड़ा भी हो रहा है तो उसको भी solve कर देंगे अगर हो emotional intelligence है तो ठीक है तो इसको job नौकरी का तो या भी फिलाल कोई सवाल नहीं है तो उसके पास क्या होंगे lot of positive qualities रहेंगी यानि कि बहुत सारे सकार रात्मा को उसके पास गून है ऐसा हम बोल सकते ठीक है उसके पास next question when something good happen to us we feel अगर जब हमारे साथ कुछ अच्छा होता है तो हमें लगता है जब हमें अच्छा होंगा हमारे साथ simple सी बात है कि हमें बुरा लगने वाला है ठीक है option में देखेंगे तो आपको पता है कि आपके साथ अगर अच्छा हो गया आज आज आपका result लग गया और आप positive emotion like anger मतलब आपको कुरोध भी नहीं आएगा यह भी गलत हो गया बचा यह कि positive emotion like happiness आपको क्या होगी positive emotions आएगा आप में से और आपको एना एकदम खुशी महसूस हो गया निकि इसका D answer क्या आए बिल्कूल सही है ठीक है चलो next है उसके बाद the first step to manage the emotion is to देखो first step क्या है first step to manage the emotion अगर आपको emotion को manage करना तो सबसी पहली step क्या है यह question में पूछा है तो भावना को प्रति बंदित करने के लिए पहला कदम क्या होगा तो देखिए accept and understand the emotion देखो express emotion नहीं manage emotion नहीं reject emotion नहीं बट यह वाला accept करना जो भी situation है उसमें क्या करना कि पहले उसको accept कर लो या accept कर लो या निकी उसका स्विकार कर लो पहले और उसके बाद उसको समझो तबी जा कि आप क्या कर सकते हो अच्छे से उस emotion को manage कर सकते हो नहीं तो बस एकादे ने बोल दिया बस उसको फिर तान दो उसके कान के नीचे फिर यह emotion कंट्रोल नहीं है पिर आगे वाले ने कुछ बोला आये उसके पीछे कुछ रीजन होगा पहले सुन लो accept कर लो उसके बाद सोचो थोड़ा सा उसके बाद लगिस तो दे दो बात की बाद है बट पहले क्या करना है अपनी emotion को नहीं तो बस किसी ने थोड़ा सा भी उंगली लगा दिया फिर ठ एक्सप्रेस नहीं करते हैं आगे वाले के साथ शेर नहीं करते हैं तो हम क्या end कर सकते हैं तो क्या हमारा end हो सकता है ऐसे question में पूछा है अगर अपनी भावना को हम व्यक्ति नहीं करेंगे अगर समझो कि हमें बहुत बुरा लग रहा है या तो किसी चीज का बहुत बुरा नोनी लगती है, तो लगी फील होता है, वैसे लोग क्या करते है कभी कभी सूसाइट कर देते हैं अगर ये काता दोस्त मिल गया ना सूसाइट करने वाले को तो वो अपनी feeling अगर share कर देना उसको मन हलका लगता या आपने भी feel क्या होगा, किसी ना किसी के साथ share करना, और या अच्छी बात है, ना किसी के साथ तोाइने के सामने खड़ा हो के, आप खुद के साथ ही share कर दिया करो, मतलब आपको एक दम अच्छा लगेगा, अगर वैसे नहीं करेंगे, तो क्या होगा, आप hurt होंगे, अव लोगो भी hurt होने वाला है ठीक है उसके बाद expressing ourself help in अगर आप express करते हो खुद को खुद को express करते हो और खुद को जानने की कोशिश करते हो तो आप help करते हो किस चीज के लिए करते हो कि finding the solution to deal with a negative emotion अगर आप खुद के बारे में अगर पहले जान लेते हो तो आप खुद के बारे में जानेंगे तो आप क्या कर सकते हो आप खुद में कितनी खामी है मतलब क्या क्या नीगेटिव अपने अंदर के हेल्प कर सकते हैं कि फाइंडिंग दो सोलूशन है नकरमाथ भावना से निपटने का हम उपाय खोच सकते हैं प्रब्लम ही अगर पता नहीं है तो फिरू सोलूशन का दूसर सवाल ही नहीं उड़ता ठीक है तो इसलिए खुद को क्या करना खुद के साथी कभी-कभी एक्सप बाद है इफ वी डू नॉट लर्न हाउ टू कंट्रोल यहां पर ब्लैंक है इट कैन स्पॉइल रिलेशन इसका मतलब कि अगर ऐसी कोन सी बात है को नियंतरी नहीं करना सीखे तो रिष्टे खराब कर सकते हैं अभी चार में से ऑप्शन में देखना है देखो हसी कंट्रोल क करने से क्या हमारे रिलेशन खराब हो सकते बिल्कुल नहीं पीपल को कंट्रोल करने की जरूरत नहीं लोगों को कंट्रोल करने की अन्य का तो भी अन्य और क्या-क्या कंट्रोल करना है खाने में कंट्रोल कर सकते हैं और क्या-क्या कंट्रोल करेंगे तो आप देख सकते हो अगर हम teacher है और आप हमारे student हो, अगर आपने पढ़ाई नहीं कि हमने आपको डाट दिया, हमने आपको डाट दिया, दो-चार कुछ बोल भी दिया आपको, तो अगर आपको बहुत गुस्सा आता है, हमें भी बताएं कि बच्चों अभी गुस्सा आने वाला है, तो गुस्सा क्रोध को कंट्रोल ना करें, तो हम अपना relation क्या करतेंगे, spoil करतेंगे, तो खराब करतेंगे, ठीक है, उसके बाद, next question, what is the process of formally introduce ourselves, ठीक है, अगर आप अउचारिक रूप से अपना परिचे देते हो, तो उसे आप क्या कहेंगे, तो उसे क्या कहेंगे, देखो, क्या क्या कह आना या तो अउपचारिक तरीके से बताना कि हम कोन है, हम कहा से पढ़े, क्या है, कहा से आए, यह जो introduction होता है, उसको self introduction कहा जाता है, तो इस तरह का introduction आप शादी करने जाएंगे ना, तब आपको भी देनी की ज़रत पढ़ सकते, ठीक है, तो इसका C answer कहा रहेगा, विल्क है, या तो इसको कुछ पता ही नहीं है, कि हमारे बारे में, क्या बोलना है, खुद के बारे में, तो यह आगे की जिन्दगी क्या समाल पाएगा, तो इससे आपको उठा देंगे, लड़की भी नहीं देंगे, अपनी ठीक है, उसी तरह से job के लिए जाएंगे, अगर आप self नहीं लेने में मदद करता है, काई की नहीं है, चैटिंग करने के लिए, चैटिंग नहीं करना, ठीक है, ट्रांसपर करने के लिए, हाईरिंग यानि की भरती प्रक्रिया में, आपके सीलेक्शन के लिए, एक अच्छा, एच्छ सुरुवात, या तो अच्छा एक मोका हो सक अभी blank में अभी जैसे आपका IT हो जाएगा second year आप clear कर देंगे तो उसके बाद क्या करेंगे अच्छे बच्चे के तरह अगर अच्छे बच्चे के तरह सोचके नहीं देंगे तो हम क्या वाइंगे हम कहेंगे कि हम feel free एकदम स्वतंतर feel करेंगे क्या अभी तक हमारा teacher पीछे क्या result है कि हमारा IT होती हो दूणने लग जाएंगा अपरेंट्शिप का पर मिलेगी और सर्जी हमें जॉप का पर मिलेगा नहीं तो फिर तो फिर आप कुछ भी कर सकते हो आपको बोर भी हो सकता है आपको आप relax भी feel कर सकते हो या तो आप feel free कर सकते हो एकदम स्वतंतर यह सिलाबस की हिसाब से और question की हिसाब से आपने job सर्च करने हो ना है तो अपरेंट्शिप सर्च करने हो ना ठीक है चलो नेक्स्ट है उसके बाद अच्छा होते है इंडस्ट्री में तो उनके साथ अगर विजीट करना है या तो बातचीत करना है तो उनको आप कैसे मिल सकते हो तो आप personal travel करते हो तो आपको तो आपके बाजू के शीट में आके तो बैटेंगे नहीं हो shopping mall में भी आपको मिलेंगे नहीं या तो इंटर्व कि आपको क्या हो सकता है कि उनके साथ बात करने का मोका मिल सकता है ठीक है तो यहाँ पर आज का class है ना रोग देते और बाखें के question है इसके बाद वाले class में continue करते है तब तक आपको क्या करना है अगर वीडियो अच्छा लागा तो वीडियो को एक like करना है आपके जरुरत वाला class देखने के लिए नेक्स वीडियो पर क्लिक करके देख सकते हो तब तक के लिए ब्रेक लेते हैं अन्यवाद